हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का yuvashakti GK quiz में। तो फ्रेंड, आज बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर एट लेके आए हुए हैं, क्योंकि इससे पहले हमसे सेवन प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके थे। अगर इन सेवन प्रैक्टिस सेट को सॉल्व नहीं किए जरूर कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जो चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि बिहार पुलिस कांस्टेबल से संबंधित जो भी वीडियो आए उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। आइए फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन ये बन रहे कि दिल्ली सल्तनत के तहत कुल कितने राजवंशों ने शासन किया था। अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर बताओ तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, कुल पांच वंशों ने राज्य किया था। कौन कौन सा था? तो पहला था गुलाम वंश, उसके बाद खिलजी, तब तुगलक, तब सैयद, तब लोधी वंश था। लोधी वंश के बाद मुगल वंश की स्थापना हुई थी, ध्यान रखिएगा। तो कुल पांच वंशों ने शासन किया था दिल्ली सल्तनत पर। देखिए गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह में हुई थी और यहीं से दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई थी, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, लोहा निकेल पृथ्वी के किस भाग का प्रमुख घटक माना जाता है फ्रेंड? तो देखिए लोहा निकेल जो है पृथ्वी के किस भाग का प्रमुख घटक माना जाता है? क्रोड का माना जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट आंसर रहेगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन रहा कि चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो कई बार आप को बताएंगे चंपारण सत्याग्रह के बारे में। तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण सत्याग्रह हुआ था। कहाँ पे? बिहार में पड़ता है चंपारण जिला, वहीं पर हुआ था, जो कि महात्मा गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था। ये किसान से संबंधित ये सत्याग्रह था, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये है कि उत्तरी कोरिया तथा दक्षिणी कोरिया के बीच स्थित सीमा रेखा किस नाम से जानी जाती है फ्रेंड? तो उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया के बीच की सीमा रेखा को हम सभी अड़तीसवीं समानांतर रेखा कहते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए आपसे बताएंगे कि भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा को क्या कहते हैं। और एक क्वेश्चन बताइएगा आप सभी, भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को क्या कहते हैं हम सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किसने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे अलाउद्दीन खिलजी ने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। देखिए अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए आप सभी से कि कुतुब मीनार की नींव किसने रखी थी, तो ध्यान रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा कुतुब मीनार की नींव रखी गई थी। पूरा किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने इसे पूरा करवाया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। इल्तुतमिश कौन थे? तो कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम या दामाद कह लीजिए। फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया था? तो इसका मुरम्मत करवाया था, मतलब कि कुछ भाग टूट फूट गया था, तो जिसका मुरम्मत किसने करवाया था? फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था, तो ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ज्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने पूरा करवाया था, तो वो इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, देवदास उपन्यास के लेखक कौन है?
तो इसके लेखक है शरद चंद्र चटर्जी। तो याद रखिएगा आप सभी, देवदास उपन्यास के जो लेखक है फ्रेंड वो कौन है? शरद चंद्र चटर्जी हैं। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा को हम सभी रेडक्लिफ रेखा कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। और भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को मैकमोहन रेखा कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्माधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा किसने दिया था? तो याद रखिएगा आप सभी, ये नारा दिया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। याद रखिएगा आप सभी, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कौन सा नारा दिया गया? स्वराज मेरा जन्माधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। चलिए आपसे बताएंगे इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था फ्रेंड, और दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था, बताएंगे ये दोनों क्वेश्चन का आंसर। और नारा से संबंधित एक प्रश्न को याद रखिएगा आप सभी। चलिए आपसे बताएंगे कि करो या मरो का नारा किसने दिया था। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्ध का नीति अनुसार सही क्रम है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए हुमायूं कौन थे, तो बाबर का पुत्र थे हुमायूं, ध्यान रखिएगा। इसके द्वारा जो लड़ा गया युद्ध था वो देवड़ा का युद्ध था, चौसा का युद्ध था, कन्नौज का युद्ध था, सरहिंद का युद्ध था। तो ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर है। हुमायूं को ही किसने पराजित किया था? शेरशाह सूरी ने पराजित किया था, जो कि बिहार का शासक था उस समय का शेरशाह सूरी, और हुमायूं को पराजित किया था और मुगल वंश में घुसा था, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? देखिए इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। करो मारो का नारा किसने दिया था? तो ये दिया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। और यही एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये भी नारा किसके द्वारा दिया गया था? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। तो डी राइट आंसर है ताराबाई। तो याद रखिएगा आप सभी ऑप्शन में डी राइट आंसर है। देखिए फ्रेंड आपको बताना चाहते हैं बिहार पुलिस के लिए स्पेशल जो कि एक ई बुक लॉन्च किया गया है, जिसमें कि आपको history, geography, polity, economy, physics, chemistry, bio plus में जो कि करंट अफेयर और स्टैटिक पोर्शन कवर करके ये सारा मेंशन करके आपको एक ई बुक दिया गया है, जिसमें कि एक हज़ार मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे सेलेक्टेड टॉप लेवल का प्रश्न है। तो जो भी इस ई बुक को डाउनलोड नहीं किए जरूर कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सारे सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बगल में शो कर रहा है, आप सभी देख सकते हैं। हर सब्जेक्ट को मेंशन करके आपको दिया गया जो टॉप लेवल का प्रश्न है, काफी आपको स्कोर करने में मदद करेगा, क्योंकि वैकेंसी आने से पहले अगर आप रणनीति बना के तैयारी कीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट आप एग्जाम को क्रैक कर पाइएगा।
तो तैयारी आप सभी रेगुलर करते रहिए और अगर जो कोर्स से ज्वाइन करना चाहते हैं फुल कोर्स से, वो एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। तो जो एप्लीकेशन से नहीं जुड़े जरूर जुड़िए, प्ले स्टोर पे जाइए, वहां से आप सभी yuvashakti GK quiz search करके मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। उसके बाद मोबाइल नंबर डाल के रजिस्टर कीजिए, उसके बाद आप अपना नाम को मेंशन कीजिए वहाँ पे। और उसके बाद जो कि बिहार पुलिस का कोर्सेज अवेलेबल है, उसमें आप सभी ज्वाइन होने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अभी ऑफर चल रहा है, मिनिमम फी में आपको सारा कोर्सेज मिल जाएंगे। उसमें हर सब्जेक्ट आपको कवर करवाए जाएंगे, चाहे वो मैथ हो, आपका इंग्लिश हो, हिंदी हो, GK GS हो, ये सारा पोर्शन आपको कवर करवाया जाएगा। ध्यान रखिएगा आप सभी। इसमें क्या क्या मिल जाएंगे आपको, तो इसमें सबसे पहले आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएंगे, उसके बाद हैंड राइटिंग नोट्स मिल जाएंगे आपको, उसके बाद जो क्लासेस है वो सारा क्लास मिलेंगे, प्लस में पीडीएफ जो क्लास का है वो पीडीएफ आपको दिया जाएगा। तो ये सारा चीज़ आपको दिया जाएगा। और जो अभी ई बुक के बारे में बताएं तो जो कोर्स में शामिल होइएगा तो वो ई बुक को नहीं लीजिएगा, क्योंकि वहीं पर सारा ई बुक डाल दिया जाएगा। तो जो भी हर सब्जेक्ट का ई बुक है वो हर सब्जेक्ट का ई बुक अवेलेबल है। तो मिनिमम फी में सारा चीज़ आपको मिल जाएंगे। तो ज़रूर आप सभी शामिल होइए कोर्स में। डायरेक्ट आप सभी लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन को, वहाँ से भी आप सभी कोर्स में शामिल हो सकते हैं, कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि फुल पैकेज है। क्वेश्चन है, निम्न में से लघु उद्योगों की क्या समस्याएं हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे इनमें से सभी समस्याएं, यानी कि पूंजी का अभाव, विपणन जानकारी का अभाव, कच्चे माल का अभाव, ये सभी जो है कि क्या है, लघु उद्योग की समस्याएं हैं। ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर रहेंगे। क्वेश्चन को क्लियर कर लीजिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी फ्रेंड। तो देखिए आप सबको पता होना चाहिए, भारत में हरित क्रांति की जब शुरुआत हुई थी तो सबसे ज्यादा जो प्रभाव पड़ा था वो क्या चीज पे पड़ा था, खाद्यान्न पे पड़ा था, यानी कि गेहूं और चावल। गेहूं और चावल में सबसे अधिक गेहूं पे पड़ा था, क्योंकि गेहूं का उपज सबसे अधिक बढ़ा था। और सबसे कहां पे पड़ा था, किस राज्य में, तो पंजाब में, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ये था उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो हरित क्रांति जो शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ में। और कभी कोई क्वेश्चन आपसे इसे पूछे जाते हैं कि हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है भारत में, तो याद रखिएगा एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, मोबाइल फोन का प्रयोग करने वाले लोगों की सर्वाधिक संख्या किस देश में है? तो ए राइट आंसर है चीन में है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, विश्व में कॉफी उत्पादन में भारत का स्थान है। तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे छठा स्थान है, ध्यान रखिएगा कॉफी उत्पादन में। सबसे अधिक भारत में कॉफी कौन सा राज्य उत्पादन करता है? तो कर्नाटक राज्य करता है, याद रखिएगा। कौन सा राज्य? कर्नाटक राज्य करता है। आए अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक अभ्रक उत्पादक राज्य कौन सा है?
तो right answer option number A हो जाएंगे आंध्र प्रदेश। देखिए आंध्र प्रदेश जो है फ्रेंड भारत में सबसे अधिक अभ्रक का उत्पादन करता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बने कि भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत ही कौन सा नारा दिया गया था? गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। तो कभी कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के तहत दिया गया था? तो ये पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत दिया गया था और ये चार वर्ष का ही योजना था, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित योजनाओं में से भारत में उच्चतम वृद्धि दर किस योजना में रही? तो ये ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में रही थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो उच्चतम वृद्धि दर जो रहा था वो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में रहा था। अगला क्वेश्चन है, भारत का वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है, तो ये होता है एक अप्रैल से। अगला क्वेश्चन है, चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, तो देखिए चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष जो हैं वो why we Reddy थे। ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि आबिद हुसैन समिति किस मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी? तो याद रखिएगा आप सभी, आबिद हुसैन समिति किस मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी? तो ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे, उद्योग मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी फ्रेंड। ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे आपका। अगला क्वेश्चन है, भारत के निर्यात की वस्तु है, राइट आंसर ऑप्शन में सी जाएंगे चाय है। तो भारत की निर्यात की वस्तु क्या है? चाय। सबसे अधिक निर्यात करता है भारत, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सेल फोन का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? चीन। चीन सेल फोन का सबसे अधिक उत्पादक करता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक उत्पादन होता है, तो क्या चीज का होता है? तेलहन का होता है सबसे अधिक उत्पादन भारत में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे कितने जोन में विभाजित है? तो देखिए भारतीय रेलवे जो है वो कितने जोन में है? सत्रह जोन में विभाजित है, याद रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में C right answer, sorry D right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ हुआ था, तो देखिए इसकी शुरुआत जो हुई थी वो उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में हुई थी। तो याद रखिएगा ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तर में हुई थी फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जो है कि चमड़े का सर्वाधिक निर्यात किसको किया जाता है? यानी कि भारत सबसे अधिक चमड़े का जो निर्यात करता है वो किसको करता है? तो ये करता है इंग्लैंड को। ऑप्शन में सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दास कैपिटल किसकी पुस्तक है? देखिए फेमस पुस्तक है दास कैपिटल और कई बार क्वेश्चन पूछे भी गए, तो याद रखिएगा आप सभी ये पुस्तक है कार्ल मार्क्स की, ध्यान रखिएगा आप सभी, बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड, भारत किस देश को लौह अयस्क का सर्वाधिक निर्यात करता है?
तो ये किया जाता है जापान को। देखिए भारत जो है कि सबसे अधिक लौह अयस्क निर्यात जो करता है वो जापान को करता है। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम एशियाई अर्थशास्त्री प्रो अमर्त्य सेन की लिखित पुस्तक है। तो इसकी लिखित पुस्तक है उपयुक्त में से सभी, यानी कि collective choice and social welfare, उसके बाद जो है कि पॉवर्टी अन फेमिस, उसके बाद है India economic development and social opportunity. ये सभी ये ध्यान रखिएगा आप सभी, प्रथम एशियाई अर्थशास्त्र प्रो अमर्त्य सेन की लिखी पुस्तक। ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड, योजना पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो इसका प्रकाशन जो होता है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा होता है, याद रखिएगा आप सभी, बी राइट आंसर है। ध्यान रखिएगा योजना पत्रिका का प्रकाशन जो होता है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, मोड वेट संबंधित है, तो ये संबंधित है मूल्य वर्धित कर से। अगला क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। ए राइट आंसर है डॉक्टर वर्गीज कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, लघु एवं कुटीर उद्योग इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि क्योंकि वे बहुतों को रोजगार प्रदान करते हैं। तो लघु एवं कुटीर उद्योग इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वे बहुतों को रोजगार प्रदान करते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो आपको पता होना चाहिए प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष जो थे वो केसी नियोगी थे। तो याद रखिएगा ए राइट आंसर है केसी नियोगी। अगला क्वेश्चन है, खनिज पदार्थों के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य प्रथम स्थान रखता है? तो देखिए खनिज उत्पादन में जो प्रथम स्थान रखता है वो है झारखंड। ऑप्शन में बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थापित है? तो ये स्थापित है सूरत में। अगला क्वेश्चन है, विश्व में कोयला उत्पादन में अग्रणीय देश है, तो ये है चीन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, जानकी रमन समिति का गठन किस उद्देश्य से किया गया था? तो ये किया गया था बैंकों की प्रतिभूतियों के सौदे की जांच हेतु किया गया था। तो जानकी रमन समिति का गठन जो किया गया था वो बैंकों की प्रतिभूतियों के सौदे की जांच हेतु। ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव सूचकांक किसने बनाया था? तो ये यूएनडीपी के द्वारा बनाया गया था मानव सूचकांक। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, चाय निर्यात के मामलों में विश्व में अग्रणीय देश है, तो इस देश का नाम है श्रीलंका। तो ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो यह संबंधित है मत्स्य पालन से। तो याद रखिएगा आप सभी, नीली क्रांति का संबंध जो है वो मत्स्य पालन से है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, विश्व में कॉफी का अधिकतम उत्पादन किस देश में होता है?
तो ये होता है ब्राजील में। तो याद रखिएगा आप सभी, विश्व में कॉफी का अधिकतम उत्पादन ब्राजील में होता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत में हीरे की खान कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। तो हीरे की खान मध्य प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन है, भारत में रेलवे तंत्र कब स्थापित किया गया था? तो ये अठारह सौ तिरपन में स्थापित किया गया था, याद रखिएगा, जो कि 34 किलोमीटर की लाइन बिछवाई गई थी और किसके समय में? लॉर्ड डलहौजी के समय में बिछवाई गई थी पहली बार रेलवे लाइन मुंबई से थाने के बीच में। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक बैंक है भारतीय स्टेट बैंक। भारतीय स्टेट बैंक भारत की सबसे बड़ी व्यावसायिक बैंक है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना 1955 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1975 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, विश्व के नारियल उत्पाद देशों में भारत का स्थान है? तो इसका स्थान तृतीय क्षेत्र में आता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, नारियल के उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ये है दूसरा स्थान। तो मत्स्य उत्पादन में भारत में विश्व में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है मत्स्य उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है मुंबई, याद रखिएगा आप सभी, भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई का। अगला क्वेश्चन है, भारत में गठित पहली बार सहकारी समिति थी साख समितियां। फिर साख समितियां जो है भारत में गठित पहली सहकारी समितियां थी। अगला क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, यह नारा किसने दिया था? तो ए राइट आंसर है मोहम्मद इकबाल के द्वारा यह नारा दिया गया था कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। ऑप्शन में ए राइट आंसर है। तो चलिए आज कितना है, आज के इस सेट में कुल 50 क्वेश्चन कवर किए हैं। आज के ये सेट कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और जो चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करना मत, घंटे को प्रेस कर लीजिएगा। और देखिए जब तक वैकेंसी नहीं आ जाता है तब तक आप तैयारी में लगे रहिए, क्योंकि जब तक आप शुरू से तैयारी नहीं कीजिएगा, कुछ दिन पहले से तैयारी नहीं कीजिएगा, तो आप एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाइएगा। तो आप सभी रेगुलर तैयारी कीजिए, वैकेंसी आने का वेट कीजिए और तैयारी में आप सभी बने रहिए। और जो कोर्सेज से ज्वाइन करना चाहते हैं जरूर कीजिए, अगर आप सभी एक बार में एग्जाम को निकालना चाहते हैं, क्योंकि टू द पॉइंट सारा चीज़ आपको वहाँ कवर करवाया जाएगा। मिनिमम फी में दिया जा रहा है, क्योंकि फिर ज़्यादा प्राइस होने के बाद क्या होता है, मैनेज नहीं कर पाते हैं और दिक्कत होता है। इसीलिए आप सभी के लिए मिनिमम फी रखे हुए ताकि आप सभी बेहतर तरीके से तैयारी कर सके और जो अपना लक्ष्य बनाए उस लक्ष्य को पूरा कर सके। टू द पॉइंट जहां तक होगा सारा चीज़ कवर करवाने का कोशिश करेंगे आप सभी को। तो जाइए और आप सभी कोर्सेज में शामिल होने की कोशिश कीजिए। तो मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम।